हेलो फैंड्स मैं अतुल अतुल कैटे यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आप देख सकते हैं यह एक सोल्डरिंग आयरन मैंने यहाँ पे बनाया है तो दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगे हाउ टूमेक सोल्डरिंग आयरन विदाउट सिटी जी हाँ दोस्तों मैंने एक सोल्डेंग आयरन बनाया है जो के बिना बिजली के चलने वाला है फैंड्स आप देख सकते हैं मैंने इस पर यह ब्लैक कलर कर दिया तो दोस्तों ज्यादा खूब सब्सक्राइब करें बैल आइकन को दबा दें जिससे वीडियो की हट नो अगे तो लाइक कर देना दोस्तों के साथ में भी शेयर कर देना तो चलिए दोस्तों देखते हैं किस परकार से मैंने सोल्डरिं आयलन बनाया ह तो friends आप देख सकते हैं यह MDF के board के piece ले लिए मैंने यहाँ पे 2 piece लिए हैं दोस्तो 100 mm by 100 mm लंबे बीस mm चोड़े हैं दोस्तो 6 mm मोटाइ में लिए हैं मैंने यहाँ और 2 piece लिए लिए दोस्तो मैंने 100 by 15 mm के यह भी 6 mm की मोटाइ में है अब फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं यह मैंने पत्ति लिए एक तो दोस्तों यह आप अगर मार्गेट में जाएंगे तो आपको जो वैल्लिंग शोप वाली दुकान होती है यहां जहां वैल्लिंग मसीन रिपेर होती है तो वहां पर पुरानी पत्ति मिल जाएगी आराम से आप इनको ले सकते हैं कवाड़ी के ठोक के रेट में मिल जाएगी मतलब सस्ते में तो यहां पर मैंने चार चोटी-चोटी पत्ते ले लिए और एक यह बड़ी पत्ती ले लिए आप देख सकते हैं तो बड़ी पत्ती के लंबाई 6 इंची है यानिके 1.500 में मैं छ पति नीचे और दो पति ऊपर रख लेनी अफरन एक बायर ले लेना है हमको तो यह देख सकते हैं यह वायर है जो मोटर वायंडिंग शोप पर आपको मिल जाएगा पतला बायर कोपर का ले लेना वर्ना तो आयररन को ले लेना आपको और कुछ इस तरहीके से यह यहां पर लपेट देना जिससे के ये पत्या आसानी से इसमें fix हो जाएं तो fans ये पत्या में क्यों लगा रहा हूं वीडियो में बने रही हैगा आपको full knowledge मिलेगी है पत्या में क्यों लगा रहा हूं आगे मैं आपको इसका region भी बताऊंगा तो वीडियो प्लीज दोस्तों आपसे request है पूरा देखेगा क्योंकि दोस्तों मैं आपको फुल वैल्यू प्रोवाइट करने कोश्च करता हूं यहां पर के और नहीं नहीं चीजे के जिससे के आप उनको इंपलिमेंट करके खुद भी बना सेके आसानी से तो जो यह मैंने यहां पर ले लिया है और कुछ इस तरीके से यहां पर मार्किंग मैंने कर लिए अफेंड्स यह जो मैंने मार्किंग की थी तो इस पर यह मैं कुछ होल कर लूँगा आप देख सकते हैं तो यह मैंने मार्किंग कर लिए दोस्तों 6 होल किये मैंने 6 होल के मार्किंग किये मैंने आप देख सकते हैं अफेंड्स ड्रिल मसी की मदद से मैंने यहाँ पर नीचे रखके इन में यह च्छे ओल कर लिए तो दोस्तों अब मैं में एमडिये बोर्ड कंफुई हो जाएगा कि सास कहां से ले और आगे आप समझदार हो खुद समझ सकते हो चलिए मजाट कोई वाद नहीं तो दोस्तों आपने टोल यहां wäre टो होल किरें जो इस तरी के से यहां पर देख सकते हैं जो कोपर का वायर पतला सहां मैंने लिए ता तो उसी तरीके कर देना चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को शेयर कर देना जिससे के उन्हें भी वीडियो की नोलिज पूरी-पूरी मिल सके तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको बांध के और यहाँ पर कंप्लेट कर लिया है अब फ कंप्लिट हो चुका है तो दोस्तों अभी यह देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है तो इस पर मैं थोड़ा सा पेंट कर लेता हूं तो दोस्तों पेंट वैसे अगर आपके पास में हो तो कर सकते हैं नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है बस जराई है कि देखने म यह मेरे को 30 रुपय मिला था दोश्ट और काफी टाइम पहरे लिया था मैंने तो आप भी मार्केट से परजेश कर सकते हैं इसको तो आप देख सकते हैं कि पेंट करने के बाद में शूप चुका है और कुछ देखने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा है थोड़ा सा बनानी पड़ेगी जैसे कि हमारी काम नहीं करेगा तो मैंने रगण के और आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसकी चोंच बना लिए दोस्तों मार्केट से भी अगर आप सोल्डिंग आरे लेते हैं तो उसकी चोंच इस तरह के आती क्योंकि थोड़ा सा सरफेस होना च तो दोस्तों यह मैंने कंप्लेट कर लिया है और अब इसकी बार यह आ गई है टेस्टिंग की दोस्तों यह बिना बिजली के चलेगा यानि के आपकी गैस तो खर्च होगी लेकिन हां दोस्तों जब अमर्जनसी में सबसे बढ़िया काम है अब दोस्तों मैं जो आपको बात हट आउगा तो आप देख सकते हैं कि हम आर milton हो चुका है जो वायर है तो दोस्तों जिख मैं हटा आउओं तो यह पत्तिया energy को store करके रखेंगी यानिके इस ज Dalben से हटाने के बार सबस्दीर घठाने के पाद हम जिससे के energy जादा देर तक store करके रख सके तो दोस्तों ये मैंने आपको तायर पे मैंने flux लगा लिया है और आप देख सकते हैं कि ये एकदम अच्छे तरीके से जैसे हमारा market से लाए हुआ इलेक्ट्रिक वाला जो solding आयरेन होता है वो काम करता है तो ऐसे ही ये भी काम कर रहा है तो दोस्तों देखे कितनी देर हो चुकी है मुझे इसे gas से हटाई हुए और अभी तक भी ये गर्म है और हमारा अच्छे तरीके से काम कर रहा है तो ये मैंने यहाँ पर wire ले थे जो ज काफी मजबूत ही है जहां पर जोड़ लगा है अब फ्रेंड्स मैं आपको और थोड़ी सी टेस्टिंग करके दिखा देता हूं तो यह मैंने मोटर ले लिए यह जो DC की 775 मोटर 12 वोल्ट की तो देखिए मैं desolting करके दिखाऊंगा तो जैसे मैंने लगा है एकदम से हमारा यह wire यहां से हट चुका है अब मैं इसको दुबारे से salting आपको करके दिखा देता हूं तो यह देगे दोस्तो जैसा मैंने अटाया था और यह लगा दिया है यहां पर तो दोस्तो perfect काम कर रहा है हमारा जब आपके पास में बिजली ना हो तो बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकता है दोस्तो अगर आपके पास में गैस नहीं है तो जो लैंप होती है उसकी लो से भी आप इसको गर्म करके अपने यूज में ले सकते हो तो फैंस मैंने यहां पर आपको पूरा complete तरीके से बता दे कि आप बिना बिजली के किस तरीके से बना सकते है यानिके वीडियो के आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना चैनल पर आगर आप नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को दबादें जिससे वीडियो की हर नोटिवेशन आपको मिलती रहे अगर आप में इस तरीके क वीडियो की आपके किसी के फ्रेंड को जरूरत है तो वहाँ पर भी शेयर कर सकते हैं जिससे के वीडियो का पूरा फाइदा उठा सकें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई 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 फ्रेंड्स